जब लग गुरू मिले न साचा, तब लग गुरू करो दस पाचा गुरू बदल सकते हैं? क्या गुरू बदलने से पाप लगता है? अध्यात्न के इस मैदान में आखिर सही गुरू काऊन है? गीता जी में वर्णित तत्वदर्शी संथ काऊन है? इन सभी प्रश्णों के उत्तर जानने के लिए अवश्य सुनिये. जगत गुरू तत्वदर् थे रोटी रोजी के लिए निर्वा के लिए उन्होंने एक सिंपल सा कार खाना लाया यानि जिसमें कुछ भी खर्चना हो कपड़ा बुनने के उसमें चार पांस डंडे से गाड़ें होते हैं बस लकडी के काट के जंगलता है और उसमें सूत लाकर लोगों से उनको बनाने की मजदूरी लेते थे तो जिस कारण से वो कपड़ा बुनने के कारण जुलाहा नाम से परसिध होगे अब वो संतान हीन थे व्यक्ती तो कुछ अपनी कर लेता है संतुष्टी लेकिन ये भेहन जो होती है इनको समाजनी टेकन देता कोई ना कोई आता है पूछता है अरे अच्छा नहीं दिया एक बालकते चाहिए था तो फिर वो रोती है वेचारी जिसका संतान नहीं होती है तो ऐसे ही कोई एक दिन इंजेक्शन लागया निम्मा के श्याम ने कोई बात चलगी होगी तो सुबह उठकर वो इस जेष्ट सुधी पूर्ण मासी को सुबह सुबह ब्रहम मूरत में सनान करने के लिए चल पड़े और स्याम ने कोई रिष्टेदार आया कोई पड़ोसी आकर उसको प्रेरित कर गया कि बगवान ने एक बालकते देनाए चाहिए था और बच्चे बिना तो जी उन्हें कुछ को जा ऐसा अमारी अपनी सोच है लेकिन बगवती मारग में इसके विप्रित ग्यान है वो समय आने पर बताएंगे अभी तना समय नहीं अब नीरू नीमा दोनों सनान करने के लिए परती दिन की तरह है वो चल पड़े है कहां अपने उसस्थान पर जहां पर ती दिन सनान करते हैं लहर तारा तलाब पर उद्थर से क्या होताहिए व प्रमेश्वर अपने लीला नुसर् अपने गुणाणुर्शार सतलोक से गवन करके गति किरके विजले जैसी गति तिवर्ता से वहां से आया एक परकास का पुंज दिखाई दिया परकास का गोला सा और वहां पर एक परत्यक दर्श्टा थे अश्टानद रिसी वो परती दिन उसी सथान पर सनान करने जाते थे एकांत सथान देखकर प्राकर्तिक वहां बैठकर अपने गुरुदेव स्वामी रामानंदी से प्राप्त साधना उसका वहां अभ्यास करते थे उस दिन भी वो अन्हाक सनान करके साधना करने का प्रियतन कर रहा था उसी समय उपर से एक परकास का गोला सा आया अस्टानंद डिसमेरिसी की आँखें उपर को हुई देखा तो बहुत तेज था वो आँखें बंध होगी जैसे हम सुरिय की तरफ देखते हैं हम अमारी आँखें सुरिय की तरफ ज़्यादा देर नहीं देख सकती है पिर आँखें बंध हो जाती है बंद आँखों में हम क्या देखते हैं कि सुर्ये के आकार का एक धीमा सा गोला सा दिखाई देता है उसका आकार दिखाई देता है परकास रही तो ऐसे जब अश्टानंद जी की आँखें बंद हुई परकास को सैन नहीं कर सकी परकास को तो आँखें बंद होगी आँखें बंद होने से उसने क्या देखा कि कोई सीशू दिखाई देता है बालक आँखें खोली क्या देखा कि उपरकास उस लहरतारा तलाब के उपर एक कौने में सिमट गया आँगे वो अंधेरा था देख नहीं सका अब उसने सोचा ये क्या देख्या बगवन अपने गुरु जी से संका का समाधान कराऊंगा वो तो उठकर चला गया और अपने गुरु स्वामी रामानंदी से पूछा कि है बगवन आज मैंने ऐसे ऐसे देखा ये कोई मेरी बगती की उपलब्दी है या कोई मेरा भर्म है आका से परकास का गोला सा आया आखे मेरी सेहन नहीं कर सकी बंद हुई तो उसमें एक सिसू रूप दिखाई दिया बालक का रामानंदी को जैसा ग्यान था अपने सिस की समाधान संका का समाधान इस परकार किया कि बच्चा इस तरह के ऊपर से जो परकास के तारे से तूटते हैं तो ये कोई अवतार लोग आते हैं नीचे वो किसी मा के गर्ब में जाएगा और वहां से फिर जनम लेकर यहां कोई लीला करने आया है उपर के लोकों से कोई अच्छी आत्मा या कोई आवतार आते हैं तो ऐसी लक्षन होते है अब अश्टानन तो संतुष्ट हुआ है क्योंकि गुरु जी जो संका का समाधान करें वो फाइनल है अब उदर से क्या वो नीरू नीमा आ रहे थे सिनान करने के लिए उसी सथान पर लहरतारा तलाब में रस्ते में नीमा को वो बातें याद आई जो रात स्याम के समय किसी बहन ने उसको छेड़ चाड़ कर दी थी उसको कोई प्रेर ना कर दी थी कि बता बालक बिना भी कोई जीवन हो से तो अज़्यादा दुखी हो रही थी रो रोने लगी है बगवन ये बगवन सिव जी बलहें को मुसल्मान बन गए थे लेकिन बगवन सिव की पूजा हरत है सिवा भूल नहीं पाए थे और कहने लग में क्या बच्चों की कमी है इस दासी को भी एक कोई लाल दे देते है कोई बच्चा दे देते है मेरा भी समसार में इसा हो जाता पता नहीं क्या क्या बात बनावे हैं मुझे देख कर छुप जाते हैं कि ये तो मन हूसाईगी न्यू कहा रोव बुरी तरह अब नीरू ने क निमा यदि हमारे किसमत में होता तो भगवान संकर में दे ही देते, अब आखें खराब ना करें, देखो बच्चा हमारा कोई है नहीं, आखें तु रो रो कर अंदी हो जागी, उंगली पकड़ने वाला बुड़ापे में कोई है नहीं, तु कुछ विचार विवेक से काम ले मत रोया करें, चुप हो जा, ऐसे कहते कहते वो लहर तारा तलाब पर आगे, अब पहले निमा ने सनान कर लिया, निरू बाहर बैठिया, निमा सनान करके बाहर आई, निरू सनान करने के लिए फिर लहर तारा तलाब में परवेस कर गया, अब बरहम मुरत होता है, सुबह का डेड़ गंटा सुरिय उदे होने से पूरुप और वो डेड़ गंटा इसा ऐसा होता है कि एक बारती सांद एरा दिखेगा फिर तुरंत ही चांदना रोस नीसी बन जाती है नो कुछ दिखाई सा खूब दिखाई देने लग जाता है नीमा जो वस्तर बांद कैसरान किया था उसने उसको धोने के लिए वापस किनारे पर गई तो क्या देख्या कि कमल के फूल पर कोई वस्तू हिल रही है क्योंकि प्रमात्मा नीला कर रहे थे कमल के फूल पर लेटे हुए थे और एक पैर को हिला रहे थे ये अस्टानंद रिशी सामने बैठा है प्रमात्मा कमल के फूल पर राजवान है अस्टानंद जी की आखे खुली की खुली रह गई है और ये आकास से प्रकास आने का चित्रा आपने देखा अब नीमा ने क्या देखा कि कोई सरप तो नहीं है कहीं मेरे पती को ना डस ले जब ध्यान से देखा कि ये तो बालक है अपने पती को जो साथ में सिनान कर रहा था गहरे पानी में उसको आवाज लगाए कि जी देखना देखना ये बालक, देखना ये बच्चा डूबेगा जल में बच्चा डूबेगा, कमल के फूल पर बालक है अब नीरू ने सोचा कि या तक कती में इंटल हो ली बच्चों के मूँ में और देख अब इसने जल में भी बालक दिखाई देन लगे है बगवान सद्वुदी दो दाता इसको तो वो करने लगा सनान करता करता कि नीमा तो कती पागल होगी तो उसने का कि नहीं जी देखना सचमुच देखो देखो ये रहा, बच्चा डूबेगा अब नीरू ने देखा कि आज इसकी आवाद में कुछ सचाई है जिदर वो संकेत कर रही थी देखा उसने के सचमुच एक बालक है तो उसने आव देखा ना ताव देखा फट उठाया कमल के फूल से में तोड़ लिया बालक को और अपनी पत्नी को दे दिया और नीमा इस प्रमाइस्वर को लेकर के बाहर आगी सरोर से अब नीरू ना रहा था और नीमा ने देखा उस प्रमाइस्वर का इतना सुन्दर सरीर इतना सुन्दर चेहरा अपना अत्माँ जिस बगवान के नाम लेंड़ते हैं रोम रोम खड़े हो जाते हैं और उस प्रमेश्वर के लिए दुनिया भगत बटक रहे हैं लाखों वर्सों, हजारों वर्सों, सेकडों वर्सों तक तपस्याएं कर ली वो प्रमात्मा ना मिला और उस बहन को नीमा को की गोदी में बैठा है अपने अत्माँ बरफ तो दूर से ही ठंड कर देती हैं और निकट हो जाता कती गर्मी आसपास नियाने दे तो संसारिक दो दुख उस बगवान की प्रिजन्स में छूम अंतर हो जाते हैं और जब ये टेंसन खतम हो जाती है तो आत्मा अपने आपको हलका सा महसूस करती है तो प्रमात्मा की उपस्तिती में ये समाप्त हो जाते है तो जिस मालक के नाम लेंड तात्मा गदगद हो जाती है और उसको वो माई लाड कर रही है सीने से लगा रही है कदे उसका मूँ चूम रही है और सुकर मना रही है अपने बगवान संकर का है बगवान है संकर बगवान आज जए अरज करी थी अरज देते हैं आज जए सुन दी मेरी अब परमात्मा कहते हैं के जगत का पेख ना पेखा और दनी का नाम ना लिखा वहाँ नंबर संकर बगवान के बुनंदग रहे हैं और माले खुद आ रहे हैं उसके लिए तो हम ऐसे था हमारे साथ हम लोकवेद के आधार से जो भी साधनाए करते थे जो भी सुख होता था प्रारवद बस तो हम अपने इन बगवानों को क्रेडिट देते थे आते हैं वह सचीध अनंद गन ब्रह्म की वानी की अपनात्म आपको प्रमात्मा के मरत वानी सुनाते हैं चोरा सी बंधन कटे कीनी कलप कबीरे चोरासी बंधन कटे की नी कलप कबीरे बवन चतुर दस लोके सब ये टूटे जम जन्धीरे अनंत कोट बर्मांड में वो बंदी छोड कहाए सो तो एक कबीरे हैं वो जननी जने नभाए कुना अत्माओ ये इतना लंबा सुड़े बस है कि जो दास आज सुरू करना चावे था सुनाना चावे था वहां तक जो पहुंच ही नी पाया है फिर भी ये सारा ग्यान मिल कर ही हमें ये पूरे हमारा पूरा कोरस होगा अब यहां क्या बताया है कि प्रमात्मा ने मालूम था कबीर परमेश्वर जी को कि मैं जो वानी अपनी बोल कर जा रहा हूं सचीदा नंद गंबरम की वानी कबीर वानी तो आने वाड़े समय में ये काल के दूथ नकली कबीर पन थी इसमें बहुत सा फेर बदल कर देंगे दंद कथा बना लेंगे उसकी पूरती के लिए उन्होंने आदनिया ग्रीबदास साहिब जी को वो सत लोग से चल कर आए एक साथ दो रूप में गाओं छुडाने जला ज़जर खरियाना के अंदर खेतों में गऊ चरा रहे थे वहां मिले दस वर्स के बालक थे आदनिया ग्रीबदास साहिब जी उनको अप उनकी आत्मा को सचखंड लेकर गए सत लोग दिखा सारे बर्माण दिखाए बर्माविशुन मैस की सचीची से परिजित कराए फिर उनको वापे छोड़ दिया उन्होंने फिर वो परमात्मा की महिमा सुनाई सारी आखों देखी अभी नकली कभीर पंतियों की थोड़ी सी जलग दिखाते हैं आपको इनके दो अब कहते हैं गुरु बिनकाउन पाया ग्याना जो थो था वो छड़े मूड के साना है ये देखिएगा एक कबीर सागर है परमात्मा के सचीदानंद गनबर्म की वानी है या और लिपीवद की है आदनी दर्मदान साहिब दी ने खेमराज श्रीकरशन दास परकासन बंबई से मुबई से ये परकासित ये कबीर पंथी ही इसका संसोदक है कबीर पंथी बारत पतिक स्वामी यूग लानंद बिहारी द्वारा परिस्कृत ये खेमराज परकासन दास ये परकासन बेमुदरक है इसके अद्याक्स व्यंक्टेश्वर प्रेस खेमराज स्रीकर संदास मारग मुबई अब इस के देखिए ना क्यों कर अडंगा कर रखें ये बोद सागर कभीर चरीतर बोद नाम अग एक सब्जेक्ट है अद्याय है यो इस में चैप्टर है यहां क्या लिखा है कि समवत 1455 विक कर्मी जेश्ट सुधी पूर्ण मासी को सोमवार के दिन सत्पुरुष का तेज कासी लहर तालाब सहर लहर तालाब में उतरा उसमें पर्थ्विय और आकास परकासित हो गया उसमें अस्टानंद वैसनों एक तलाब पर बैठे थे वर्ष्टी वर्सा हो रही थी बादल आकास में गिरे रहने के कानंद कारचायत हुआ था और बीजली चमक रही थी जिस समें वह परकास तालाब में उतरा उस समें समस्त तालाब जगमक जगमक करने लगा बड़ा परकास हुआ तो अश्टा नंद जी ने उस तेज को देखा तो आनकर उसका समस्त विवरन रामानंद स्वामी से सुनाया कहां और स्वामी जी ने मैंने लहर तालाब में एक ऐसी जोती देखी ऐसा ऐसी जोती का ने रक्षन किया है जिस के जिस से मुझको अत्यन तास्त रिये हुआ उस जोती काकास में उतरे और लहर तालाब में ठैरते देखा यह सारा तब यह बात सुनकर रामानंद स्वामी नश्टानंद से कहा कि वह परकास वह परकास जो तुमने देखा उसका कौतुक सिगर ही तुमारे देखने हो सुनने मावेगा वह तेज बालक के आकार में हुआ उस जल के उपर कमल के फुष्प में उतारने और बालक के सद्रिस हाथ पाउं फैकने लगा आगे नीरू के पूरो जुनम की कता सुपत सुदर्शन के माता पिता के थे वे दोनों बंगी का शरीर छोड़कर ब्रामन ब्रामनी हुए थे यह अरती ठीक रखे आगे देखिए तो दास पताना चाहता है नीरू जुलहा कासी में नगरी में रहता था एक दिवस वहे अपनी पत्नी को अपनी इस्त्री को अपनी इस्त्री से चलाता था अब चाहता देवात वहे लहरतारा तलाव के समीप से निकल कर निकला उसकी इस्त्री निमा प्यासी हुई और जल पीने के निमत हुए तलाव पर गई वहां देखा तो एक बड़ा ही सुन्दर बालक को कमल में कमलों में पैरता फिरता है और हाथ पाओ फैक रहा है उस बालक को देखकर निमा तलाव के भीतर गुस कर बच्चे को अपनी गोद में उठा लिया और तलाव से बाहर निकल कर निरू के पास आई अब देखो ये तो क्या करना चाहते हैं यहां देखिया के फिर देखना ये इनका करने का तास्परी ये है अब दास्टोयर की नालाग की बताना चाहता था ये है कि वो क्या बताना चाहता था कि देखो तब पूछा कि यह कि इसका लड़का ले आई तब निमा ने उतर दि नीरू ने कहा कि यह लड़का जहां से तू लाए वही रख नहीं, रखा नहीं तो मालू कि यह किसका लड़का है, तब उस इस्तरी दो उतर दिया कि ऐसा सुदर बालक तो मैं कदाब पे नहीं छोड़ूंगी, तब नीरू ने कहा कि लोग मुझे को हसेंगे और ठठाएंगे और ठठे उड़ाएंगे, कि मुकलावे में ही नीरू अपनी इस्तरी के साथ एक पूतर भी ले आया, अब इनकी नाला की बताऊंगा अब तो आपको दिखा है कि इसमें नूर लख्या है कुछ, ये क्या कहना चाहते हैं, कि नीरू अपनी पत्री ने पहली बार लाया, मुक अश्टानन्द उड़ा बैठे था उपर सामें, अकल देखो इनकी, अश्टानन्द वासाद ना कर रहा था, उस उपर सामें, ये बिना तो की बात, वास्तविकता ये है पुनात्माओं, ये इनकी दंतकता है, सच्चाई इस सच्च को सत रखने के लिए, सच्च को उपर र इब समझ माओगी, अब आदनी गरीबदास साहिब जिन आखों देखा उस परमेश्वर का वो सत वरनन किया है, जैसे तुलसी दास जी ने, शिरी राम चंदर जी के लाखों वरस पहले गटी हुई गटनाओं को, और अपनी चौपाईयों के मादम से ज्यों का चौँ वरनि नार मान कर बगवान स्री राम की महिमा सुनाई जाती है, अब ये एक दिवद्रिष्टी होती है, अब जो तुलसी दास जी को जो दिवद्रिष्टी प्राप्त हुई, और जो गरीब दास जी को प्राप्त हुई, उसमें बहुत अंतर है, जैसे एक दुर्बीन होती है, किलोमेटर उपर तक का कहीं दूर तक का तो ऐसे ग्रीब दास साहिब जी को भी प्रमातमा ने वो दिवद्रिश्टी दी उनका ग्यान योग खोल दिया और उस अच्छाई को तुलसी दास जी की तरह अपने वगवान कबीर साहिब की महिमा का वर्नन किया अनन्त कोट बरमंड में बंदी छोड कहाए सो तो एक कबीर है जननी जने नमाए सब्द सरूप साहब धनी सब्द सेंद सब माहीं बाहर भी तर रमर्या जहां तहां सब ठाई जल्थल परच्वी गगन में वो बाहर भी तर एके पूरण ब्रम कबीर हैं वो अवगत पुरस अलेक सेवक होकर उतरे इस परच्वी के माही जीव उधारन जगत गुरू हूँ बार बार बलिजाही अवादनिय गरीवदा साइब जी क्या कह रहे हैं कि वो दासबन का आए यहां पर कहते हैं सेवक होकर उतरे अवतरीत हुए वह सीधे चल कर आए वो किसी माता पिता से जनम नहीं हुआ उनका मा से जनम नहीं सेवक होकर उतरे इस पर्थवी के माह और जीव उधारन जगत गुरू हम जीव का उधार करने के लिए वो जगत गुरू जगत गुरू माने पूरे विश्व को तत्व ग्यान देने वाले परमात्मा वो तत्व दरसी संत रूप में आए कासी पूरी कस्त किया वो उतरे अधर अधारे अधर अधार जो के तुछ सी दे आए उपर दे अधर ते और मुमिन को मुजरा हुआ वो जंगल में दीदारे जंगल में दरसन वे लेर तारा तलाब में कोट करन ससिभान सुध ये आशन अधर विमाने हैं कोट कोटी करन ससिभान सुध अधर विमान उस परमात्मा का वास्त्मी गडूप तो वहां पर है और यहां पर क्या बताते हैं प्रमात्मा आदनी अगरीबदास साहिब जी बता रहे हैं छोटे से बालक रूप में प्रगड प्रमात्मा कबीर देव जी के सरीर से इतना सुंदर नूर निकल रहा था जैसे क्रोड पदम चमक रहे हो उसमेज नीरो उना अपने हाथों में लिया फिर उनोंन अपने लिला को समेट लिया अब नीमा ने बालक की तरह पहले उसको मों को चुब्या, मुख चुम्या सीने से लगाया गदलिया मुख चुमी करेह। रूप जल कांते। इतना सुंदर सरीर सफेद सरीर था मालिक का जैसे हिम माने बर्फ होती है जैसे कपड़ा लेने जाते थे दुकानदार से कहते हैं वे सफेद देना वो कहता था देखो सनो वाइट है सनो वाइट माने बर्फ जैसा सफेद है तो यहां उसी को कह रहे हैं गरीबदास साहिब जी कि गोदलिया मुख्चूमे करे हिम रूप जलकंते बर्फ जैतना सफेद मालिक का चेरा और जगर मगर काया करे जन दमकें पदम अनन थे कासी उम्टी गुल भया वो मुमन का गर गेर अब क्या हुआ नीरू सनान कर रहा था और निम्मा वाँ बगवान के दरसन करकर प्रमात्मा का सपरस करके सीने से लगा लगा के आनन्दी थोरी थी अब नीरू सनान करके आया उसने देख्या कि यह तो बच्चे में बहुत मस्त होगी तो उसने हिसाब लगाया कि यदि हम इस बच्चे को घर ले जाएंगे तो कासी के लोग कहेंगे यह किस का वालग कहां से ठालाए तूँ और पहले तो हमारा कोई मुसल्मानों में मित्तर नहीं हिंदों से संपरक रहा नहीं तो यह हमें नगर से निकाल देंगे और बच्चा भी झिल लेंगे ऐसा कुछ सोच कर अपनी पतनी से कहा नीमा तो इस बालग को यहीं छोड़ दे इसी में हमारा हित है नीमा कहने लगे जी पतानी से बालक ने मेरे क्या जाद्दू कर दिया मैं छोड़ नहीं सकती मैं प्राण त्याग दूंगी इस बिना मैं रह नहीं सकती अब नीरू ने पूरे जीवन में अपनी पतनी की तरफ पर्थम दिन उस दिन हाथ उठाया था उसको थपड मारने के लिए और कहा था कहने लगया कि तू जिद्दी होगी हट्थी होगी है मैंने तेरी किसी भी बात को आज तक मोड़ा नहीं इसलिए नहीं मोड़ा कि हमारे संतान नहीं और जो तू कहती रही मैं स्विकार करता रहा कि इसकी आत्मा दुखी नहीं जिस कारण से तू एक जिद्दी होगी है हट्थी होगी है और आगा पीछा कुछ देखने रही है सब कुछ बताया कि हमसे बच्चा भी छीन लेंगे ये गाउं से भी निकाल देंगे और तू मान जा तो उसने ऐसे थपड किया था कि तरह मार दूँगा ना इसना रखते तो परमातमा बोले वो नवजाद सी सुरूप में के नीरू मुझे घर ले चलो तूमें कुछ नहीं होने वाला अब ओडर गया कि बालक बोले एकदम गवरा गया कि कोई फरिष्टा ना हो और तेरे उपर कोई आपती ना आजा चुप करके आगे चल पड़ा अपना अत्माओ परमातमा पत्तिस लोग आगे दिखने के लिए दुरू दुरूशे अब ये तब नो तो पुछा भी कहा मिला कि ऐसे ऐसे लहर तारा तलाप पर कमल के फूल पर अब ये कोई ज़्यादा किसी ने गहराई से नहीं पुछा लेकिन बच्चे की परसंसा करन लागे जो एक कवर के सुन्दर स्रीर ने कोई नो कहे तो विष्णु जी का रूप है कोई नो कहे तो विष्णु जी सा दिखा सुन्दर कोई कहे तो संकर भगवान आ रहे है दूसरे कोई नो कोई कहे तो कुछी गण उत्रया है यानि इतना सुन्दर स्रीर बालका नहीं हो सकता तो इस तरह पूरी कार्सी में चर्चा का विश्य बन गई है फिर क्या हुआ पत्तिस दिन के होगे बगवन और कुछ नहीं खाया पिया अब निमा फिर चंतित होगी साथ में नीरू भी दुखी अब वो कहने लगी है बगवान है बगवान संकर या तो ये देना नहीं था अर्दाता दिया है दिविसको ले रही हो अब ये मरेगा साथ में मरूंगी फाइनल फैसला का तिया अर्दे में सोच लिया तो परमात्मान तरियामी है उन्होंने सिव जी को प्रेड़ना की अब सिव जी के कसक हुई के तुझे कोन याद करके रो रहा है वहां से वो चल कर आए सिव बंडल से सिव लोक से एक साथ दो रूप बना के और आके कहा के माई क्यों रो रही है नीमा ने बताया के मात्मा जी के बताओ रहने दो मेरे दुख ना सुनो आप भी दुखी हो जाओगे तो बगवान सिंकर ने कहा के माई ऐसे कहते हैं अपना दुख दूसरे को बता दे अलका हो जाता है और हो सकता है मैं भी कुछ समाधान कर दूँ तो नीमा ने फिर सारी काणी बता दी के पहले तुमारे कोई संतान नहीं थी एक दिन मैंने अपने बगवान सिप को याद किया था उन्होंने कबल के फूल पर लैरतारा तलाब मैं बालक च बेज दिया मेरे लिए और अब ये कुछ खापी नहीं रहा मातमा जी 25 दिन का हो गया और ये मरेगा साथ मैं मरूंगी ये मेरा अट फैनल फैसला है अन्ति फैसला है यूं कह कवरोन लगी तब सिव जी ने कहा कि तेरा बालक दिखा कहा है निमा ल्याई उठा के अर सोचा मातमा के चरना में डाल दूं कुछ दया हो जया बच्चा जी जया है बगवान संकर के साथ रूप में खड़े पैरों में डालना चाहा एकदम परमातमा वहां से उठे वो बच्चे और बगवान सिव के शिर के सतर में लेवल में आकास में हवा में ऐसे सतिर होगे तब बगवान संकर ने ऐसे किया उनकी गोदमा आगे और वहां काफी देर उनकी आपस में चर्चा हुई तब परमातमा ने कहा कि इसको कहो नीरू को एक कवारी गाएं लियावे जिस जाके संग बैल नहीं लागा यानि कती कवारी अंटेस्ट और वो फिर दूद देगी आप आशिर्वाद दे देना बगवन कविर साहिब ने कहा है बालक ने शिव जी चे कि मातमा जी आप इस पर आशिर्वाद दे दियो और ये वा फिर दूद दिया करेगी एक कोरा पर तनमगा लो तो शिव जी ने जब जब कह दिया नीरू को उसकी पतनी से कि बुला तरे पती को वो भी आ गया वो जा कर गाएं लिया कमारी गाएं लियाए एक कोरा बरतन लियाए थोटा सा दो माज़ को उसको और बगवान सीव ने कमर पे हाथ मार दिया लंबे-लंबे सतन हो गे उस गाएं हाम आत्मी को नहीं बताना और आप ये दूद पिया करेगा उस दिन के बाद पर मात्मा दूद पिने लगे अपने आत्मा ये तो पर मात्मा ने लिला की वो करते ही है अब इस परमेश्वर ने कबीर परमेश्वर ने फाथा अपनी प्यारी आत्मा धर्मदास जीकों के धर्मदास यह बेद मेरा भेद है और मैं ना बेदन के माही, अर्जोन बेद से मैं मिलूँ यह बेद जानते नाही, यह चारों बेद मेरी ही महिमा का गुंगान करे हैं, लेकिन इन वेदों में वरनित विद्धी से मैं नहीं मिल सकता, मैं मिलूं वेदन से नहीं, और जोन वेद से मैं मिलूं ये बेद जानते नहीं, सुक्सम वेद से मैं मिलूं, उस तत्व ग्यान से, वो इन वेदों में वरनित नहीं उसका, अब आपको दिखाते हैं, ये चारो में भाई और मत्र अफा करते ही दास करा होता है व्हाइव कहां करते करना अवह संसक्रद करता सोट करने वालों से लिखवंगे सच्षाइए् देख एकर कि में गुमांने की चेस्टा तौ की हैं लेकिन सच्चाई के छुपया करें। यह है रेगवेद मंडल नूबर नौ दस मेरिशिदान सरस्वती इसका खीत ला रखिये हैं। प्रकासकें सर्वादेशी कारिया परती नीदी सभाव मेरिशिदान भौन रामडिला मैदान नही दिली। और यह मुद्रक कहां से है। अब इसके हम आपको दिखाते हैं नौमे मंडल का पर्थम सुक्त से हम थोड़ा सा बढ़ेंगे आगे यह देखना। यह नोमा मंडल है। इसका पर्थम सुक्तर पर्थम मंत्र है। इसमें देखियो ह। यह वत में प्रमात्मान। प्रमात्मा चल रही है। यह दिखाना पढ़ने है यह यह राफे़ी करने की चेस्ट की дан году. रेगवेद मंडल नम्र nुब नौ शुक्त एक मंतर दो है पर्मात्मन है पर्मात्मा की विश्य हम in कारी मं ले लौने भीन bounds 15 deciding है नमर के मंमें पूने पर्सट प्रामात्म आप दो को अरिव छटे में रेगवेज मंडल नमबर नो सुक्ष एक मंतर छे हे प्रमात्मन अब जो ये अनुवाद करता है ये महरशी दानद के चेले हैं इनके फिर याद आगी अक औरे महरशी दानद तो विद्धों विद्धों भगवान निराकार है तो इन्होंने जब देखा न शुरू कर जिया है तो वीर साब कहते हैं चोर चुरावे तूमडी और गड़े पाणी में वो गड़े हुआ उपर आवे इन्हों सचाई छनीना जैसे एक चोर ने किसे का तूमबा चुरा लिया सूखा और वो केकर उसने पाणी में छोड़ावनी चराप आजा बारे थोड ज्यानी ज्यान चोरों ने चोरी छुपाने की चेश्टा की तुमबे को ये सचाई को दबाने की चेश्टा की पर यह उपर आई देखना रगवेद मंडल नमबर नौ सुक्त एक के आपने छहते ही तो देख लिए है परमात्मा की महिमा अर यहां देख अब नीचे दिखात अब यह ज्यांतर में फिर उस पुरुस को ओगर गतियां प्रेड़ ना करती है अब पुरुषाने की उता है? अब देखो महिमा वेद कोई किसी विक्ती विसेश का गुनगान नहीं करते हैं यह परमात्मा की महिमा का गुनगान करते हैं अब पुरुष माने क्या होता है प्रमात्मा पूर्ण प्रमात्मा ये भी नहीं कि अन्वाद से सिद्ध करना पड़ेगा जब जचेगी जनताग है देखो अब ये जुरुवे दिखाते हैं आपको महरिशिदानत का अन्वादित और ये वहीं से प्रकासित है ये इसका अन्वादक है महरिशिदान सरस्वती है प्रकासित ये वही वाले है और इसके कती लाश्ट वाले मंत्र में अब ये आपको पहले भी दिखा था फिर दिखाना पड़ेगा प्रसंग दूसरा हो गया ये चालिस माद्ध है ये जुरुव इस सत्वारी सो चालिस मास अध्याए शतर मास लोग अब इसमें क्या बता है सनन्वाद क्या कि है मनुश्यू जिस जोतिस रूप रख सक मुझ से अविनासी इथार्थ कारण के अचिद्ध अचाधित मुख के तुल उत्मं का प्रकास किया जाता है जो वहे प्राणवा सु यह मुडल में पूर्से माने यह देखो पूर्से माने पूर्ण परमात्मा है पूर्स माने पूर्ण परमात्मा यह सोच करते हैं अब हमने रगवेद फिर ले लिया यह जुर्वेद दर दिया अब देखो यह रगवेद फिर ले लिया हमने और यह देखो हम जहां आपको लिएना काते थे, डगवेद मंदल नमबर नो, सुकत एक मंत्र, हम आपको आठ पर लियाए बे, आठ पर, उस पुरस को, उस पूर्ण परमात्मा को, पुरस माने पूर्ण परमात्मा को, उगर गतियां प्रेःना करती है, यानि उगर प्रसितियां हो जाती है, जब अगवान प्रमाः परापट होता है आप देखो, आंगे और जिस में तीन परकार से बूसरों का वारण करने के लिए, कल्यान करने के लिए, मधू हूँ में शिरिद मिलता है, उस प्रमाटमा का तीन परकार सतीथी में वो सब का धारण पोशवन करते, वारन करते, अब ये 2 दूसरी सत्ती में यहां पुर्णन किया है कि जब वह प्रमात्मा शी्सू रूप धारन करके आता है, शीत canned बालक का, तो उसे में उसकी प्रिवर्सकी लीला covenant है, उस सौम माने शूम सोभाव हो को यानि पूर्ण परमात्मा को समझो, अईनों ने अडंगा डानत मतलब था, यह देखिएो, यहाँ इसी यहाँ पर पर्थम मंत्र में, रिगवेद मंडल नबर नौ के सुक्त एक के मंत्र एक में सो माने परमात्मा, सो माने परमात्मा अमर पूरुस होता है, और यहाँ इनों कर दिया अब रेगवेद मंदल नमर नो सुकत एक मंतर हम नो में आ रहे हैं उस सोम माने अमर पुरुष को पूर्ण प्रमात्मा को जो सिशू रूप धारण करके बालक का रूप धारण करके कुमार अवस्था में ही इनी की पहले अनुवाद पड़ते हैं उस सोम सभाव वाल सरदालू पुरुष को यानि प्रमात्मा को कुमार अवस्था में ही सब परकार से अधन्या अधन्या माने बिना धनाई अभी माने पूर्ण रूप से सब परकार से यानि अंटस्ड देनों माने गौवें तरप्त करती हैं देखो कति क्लियर कर जिया कि उसका वास्तिव करत उस अमर परमात्मा को जब उसी सुरूप में होता है तो सब परकार से यानि कवारी गायों द्वारा उनकी परवरस की लीला होती है वो उनको तरफ्त करती है तो पुन्यात्मों ये लीला करी किसने आज तक ही त्यास दिखाए दो किसी वगवान क्या किसी मजब्ग्य का जिस कबीर साहिब न छोड़के तो हूई इस गौड कबीर इस गौड बो सत्कुर्देव परम पिता प्रमात्मा पूर्ण ब्रम सारी सिर्ष्टी के रचनहार कुल मालिक कबीर परमेश्वर जी कबीर साहिब जी ये हमारे जनक है ये हमारे हमदर्द है ये हमारे परम्पिता है हमारे दुखों को देखकर ये परमात्मा बहुत दुखी रहते हैं और कोशिस करते हैं कि किसी परकार इन भूली आत्माओं को इनके मूल सथान का पता लग जा ये कहां से आए हैं और किस कारण से यहां आये हैं और यहां पर जो ये जीवन जी रहे हैं ये कितना कश्ट में समय वितीत कर रहे हैं लेकिन जहां हम रह रहे हैं जिस भगवान के जिस मालिक के अंतरगत हम रह रहे हैं ये काल भगवान है गीता जी जाय नमबर 11 के स्लोक नमबर 32 में ये कहता है मैं काल हूँ और जुन और सब लोकों का नास करने के लिए अब परवर्त हुआ हूँ श्री करसन से बाहर निकल कर वो काल बोल रहा था अपना विराट रूप दिखा रहा था श्री करसन काल नहीं थे श्री करसन जी ने पहले कभी अपने आपको काल नहीं कहा बाद में पस्तात में कभी अपने आपको काल नहीं कहा ये काल क्यों कहलाता है इसको एक रोग लगा हुआ है एक लाख मानों स्री धारी प्राणियों का नित आहार करने का और स्वालाख की उत्पत्ती करने का जिस कारण से यहां हमें अपने आहर के लिए रोके हुए है जैसे प्रमात्मा ने आके इसकी वास्तविक्ता को हमें बताते हुए क्या इसको कैसे एक्जम्पल दिया है दाता ने कि जैसे कसाई बकरे पालता है उसने उन बकरों को बहुत सुविदा दी हुई होती है परदान की हुई होती है एक सैड बनाता है गर्मी और सरदी से बचने के लिए चरागहा बनाता है एक जल का छोटा सा होद बनाता है उनको जल की सुविदा देने के लिए तो वो भोले प्राणी ये समझते हैं कि ये हमारा जो मालिक ये बहुत ही नेक विक्ती है हमारी कितनी सुविदा का ध्यान रखता है ए सुविदा सुविदा का कितना ध्यान रखता है और इसी द्रिष्टी कौन से जब वो कसाई उन बक्रों के बीच में आता है उससे वो प्यार करने के लिए उसके चारों तरफ घोम जाते हैं एक नेक विक्ती मानिक हैं कोई तो ऐसे पैर उठा कर उसको प्यार देने की चेश्टा करता है सीने से लगाना चाहता है कि इसने हमें कितनी सुझा दे रखी उन आत्मों ये पशू पक्सी प्राणी जितने जीव जन्तु हैं ये वही आत्माई हैं जो कभी पहले मन्व भी रही हैं तो परते एक प्राणी समझता है कि कौन कैसा विक्ती है जैसे कोई विक्ती जैसे हम देखा करते थे परस्वों को संभालता है जो एक घर का सदस्य है उनको चारा डालता है उनको नलाता है पानी पलाता है तो जब उनके निकट जाता है तो उसको चाटते हैं आथ को ऐसे प्यार देते हैं कि ये बहुत अच्छा अदमी है और एक नेक विक्ति जानक है, उसको प्यार देने के लिए उसके हाथों को चाटते हैं, उसने ऐसे हाथ लगा रखा होता है, वो देख रहा होता है, यह कितने, इसमें कितना मास बन गया, और वो चाटते हैं ये समझ कर के हमें ये बहुत ध्यान रखता है हमारी बहुत नेक विक्ती है और कसाई यूं देखे इसमें कितना मास हो गया यो कितने गाविक केगा पुनात्मो परमेश्वर कबीर देवजी ने हमें आकर के ये ग्यान कराया सतलोक से चल कर आए अपने उस सुख में स्थल से उस सुख सागर से चल कर आए जहां कोई कष्ट नहीं कोई जनम नहीं कोई मर्टू नहीं जरा नहीं बुडापा नहीं उन्होंने बताया कि तुम यहां की सुईधाएं देखकर कि कितनी बड़ी परच्वी है कैसे अच्छे मोसम है कभी गर्मी है कभी सर्दी है समय नुसार क्योंकि गर्मी की भी हो सकता है श्रीर को नहीं तो यह गल जाए और कैसी सुईधाएं दे रखी है जैसे गेहू है, सनाबाद, राजवार, सेव, संत्रेका, जो किसमें और सुंदर धरने बै रहे हैं, दरिया बै रही है परच्वी के अंदर मिठा जल, खारा जल सब उपस्थित है इन सुईधाओं को देखकर हम यह सोचते हैं कि भगवान कितना अच्छा है हमारा मालिक कितना अच्छा है हमारे लिए कितनी सुईधाओं परदान कर रखिये और जैसे वो बकरे उस कसाई को कितना अच्छा विक्ति मानते हैं क्योंकि उनकी बुधी इतना ही काम करती है और जिसमें उन बकरों को निकाल ले जाता है अच्छा सौदा बन गया दस-पांच बकरों का तो वो ने देखता किसका बेटा मरेगा किसकी बेटी किसकी मां किसका बाप एक डंडा लेक है और उसमें से निकाल ले जाता है कोई हा उस वो ने देखता कौन किसका है तो उस समय जब वो बकरे निकल कर जाते है सेस बचे हुए बकरे नियू बागते इदर उदर उनको पता लग जाता है कि अब बात बिगड़ेगी इनकी इतना ऐसास उनको हो जाता है तो पुन्यातमाओ प्रमातमा कबीर जी ने हमें बताया कि जहां तुम रह रहे हैं यो काल का लोग है उस कसाई का लोग है या कोई प्राणी सुखी नहीं और किसी का ये एक पल का विश्वास नहीं कब मरतू हो जावे इन सुईदाओं को देखकर तो हम समझते हैं कि बड़ा अच्छा बगवान हमारा और जिस में हम देखते हैं दुरगटना के अंदर एक ही परिवार के ग्यारा सदे से मरगे एक बुड़ा बच गया तो कहां गई वो द्यालू था इस यहां के बगवान की जहां हम रह रहे हैं कुछ भोली आत्मा इतना ग्यान हीन हो चुके हैं के हमारा तो भगवान से विश्वास ही उठ गया है भगवान को तो कहते हैं बड़ा द्यालू है और यहां एक भी काम द्यालू वाले नहीं है तो पुन्यात्मा बिना ग्यान के हम ऐसी अटकल लगा कर और दूने दुख पाते हैं अब जो द्यालू का लोग है द्याल का लोग है उस हमदर्द का लोग है उसको हम छोड़ का आगे अपनी नाला कीत हैं गलतीत हैं और जब तक हम वहाँ नगी जा लेंगे तब तक हम सुखी नहीं हो सकते ये लोग सुखका है ही नहीं 21 बिरमांट हैं इस काल भगवान के 21 बिर्मांड में आग लगी हुई है यही काम करोध की लोब मो एंकार की स्वर्ग के अंदर देख लो उन देवताओं के आपस में लठबाद जाए एक दूसरे की इस तरी पर बुरी नजर रखे जो करम यहां के परानी करते हैं वो यहां के स्वर्ग और महा स्वर्ग के जिनको हम देवता कहते हैं वो भी ही करते हैं तो कहां सुख होगा इस परानी को जो साधना है आप जी अभी तक क्या करते थे वेदों मवर नित्विधी उसकी अंतिम उपलब्दी स्वर्ग परापती है महास्वरोग्यानि ब्रह्म लोग प्राप्ति है और वहां गए हुए प्राणी भी फिर पुनर दिनम में आते हैं तो पुन्यात्मा इस ज्ञान को देने के लिए स्वयम परमेश्वर आते हैं और अब ये जो समागम सत्संग समारो चल रहा है ये उस सुब दिन के उपलक्स में है जिस दिन इस कल युग के अंदर वो प्रमात्मा अपने लीला अनुसार परते की युग में आते हैं और एक सिसु रूप धारन करके किसी सरोर के अंदर कमल के फूल पर विराजमान होते हैं और वहाँ से कोई नी संतान दम पत्ति उनको उठा ले जाते हैं वो चारों युगों में ये लीला करते हैं क्योंकि काल जैसे कलियों के बाद में एक परले होगी सब एस्त वेस्त हो जागा पूरी परचवी पर पानी ही जल ही जल हो जाएगा उच्छे सथल कुछ बच जाएंगे जहां जाकर के प्राणी अपनी जान बचाऊंगे थोड़े बहुत और उसके बाद फिर उनको उनके प्रिवार नश्टो जाएंगे कुछ एक बचेंगे ना उनके पास कोई इतिहास बचेगा ना कोई ज्यान बचेगा आईए अब हम उन श्रधालों के अनुभव जानते हैं जो जगत गुरु तत्वदर्शी संत्रामपाल जी महराज जी से दिक्षा प्राप्त कर चुके हैं तथा उनके द्वारा बताए गए भक्ती मात प्रचन रहे हैं जी बहाई जी करते थे इनसे आपको क्या लाब हुए बस यह कि समाज साथ को देखते देखते हम भी करते रहे चलते रहे फिर हमारे भगजी को मेरा आदमी को भगजी को बहुत प्रेशानी आई सराप पीते थे इज़ार पीते mmका खाते थे जर्दा क्याते थे और बहुत मतलबब इमार रहते थे और घर में नुकसान है नुकसान रहता था कई देदे घटों को ली जाते थे जाभ फूख वालों को ले जाते थे उनको काई से कोई राम नहीं मिलता था भाई बहुत परिशान रहते हैं बंजी संत्राइम पाल जी माराज के बारे में जानकारी आपको कहां से मिली? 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 करेंगे तो आपका स्याम मैं करूंगी मैं मैंना कर दी कि में तो बच्चा भीमार है तो वेन कोन जा ने के लिए वह दो दो बेन कहां से आएंगी तो सर मालिक ने बंदी छोड़ सुतु रामपल जी मारज ने ऐसी दया करी तो दो पहला फ़स्ट पेपर बच्चे का दसमीबेस चार देया करें दस हजार बच्चों बच्च का कम्पूर भॉट्र एडमिस्ट बट्च्व घार्ल पर एक लाभ और मुझे अभी अभी नया हुआ है तो मैं पान-चहा महीं चे मेरे का वल कर लो मागी तो तो कान में प्लसा आती थी बहुत दर्द होता था तो मैं सफदर जिंग मुझ गई तो महां बोले कि आपके कान में चेदः पर्ड़ गल चुका है तो सर मेरे भगजी काइन लगे मेरे पति देव कि आप ही है सुनाए नहीं होती तो मोधी होस्टल में आपको ले चलता हूं तो सर ये मेरे पती देव मुझे गहने से मुझे वहाँ पर ले गई, सर मेरे को 3-4 महने मेरे इलाज चलता रहा, तो मेरे को 24 अक्तुबर को मेरे डेट दी घी ती, अगर आप चाहे तो घर जा सकते हो, और दवाई आप थोड़ा बुत ले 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 आ, आप आगे देख बैंजी आपके साथ इतने सब लाव हुए, आपके बेटे को जीवन दान मिला, उसको साप ने काट लिया था, उसके बावजूत उसको कुछ नहीं हुआ, आपके पती की किडिनी ठीक हुई, आपके पती ने नसे छोड़ दिये, उसके साथ आपकी आर्थिक इस्तिती भी ठीक कुई, तथा आपके कान के आपरेशन को भी संत्रामपाल जी की दया से टाल दिया, इतने सब लाव हुने के बाद, जो सरदालों आपको सुन रहे हैं, आप उन्हें क्या संदेश देना चाहोगे? धन्यवाद बैंजी आप सुन रहे थे जगत गुरू तत्वदर्शी संत्रामपाल जी महराज के मंगल प्रवचन, अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें